बड़ी खबर बल्या के पकड़ी थाना चेतर के पकड़ी कस्पपे में हाट स्पोट जोन की बावजूत खुली रही दुकाने उत्तर प्रदेश के बल्या के पकड़ी थाना चेतर में कोर्नो पश्ट्यू मिलने के बाद बनाये गया हाट स्पोट हाट स्पोट बनाये जाने के बाद भी खुली रही दुकाने दुकान खुलने का वीडियो हुआ वाइरल वाइरल वीडियो में हॉट स्पोर्ट बनाने के बाद खुली रही किराना दुकान वा कपड़ा की दुकाने पक्री गाउ में धडले से खुल रही किराना की दुकान वा कपड़ा की दुकान खुले आम सरकारी आदेसों की उड़ाई जा रही है धज्या होट स्पोर्ट जोन में आखिर क्यों खुली रही दुकाने किराना की दुकान मा कपड़ा दुकान खुलने से जिला प्रशासन बेखाबर पुरा मामला पकड़ी ठरंचेतर के पकड़ी कश्पे में खुल रही दुकान का है कुरोना पीडित के घर से महाज 50 मीटर की दूरी पर केंटमेंट जो अनके अंतरगत सारी दुकाने पुली हुई थी दुकंदारों से पूछने पर बताया गया कि किसी के द्वारा यह नहीं बताया गया है कि दुकाने बंद करनी है आपको पता है कि पचास मीटर दूरी पर यही एक कॉरोना संकर्मित मरीज मिला है आपके एक दुकान से वहां की दूरी कितनी है पचास मीटर है वहां तक पुलिस परसासन दोरा आपको नहीं बताया गया। पुलिस परसासन दोरा अभी तक नहीं बताया गया। पचास मितर दूरी पर कुरोना है। संक्रमित मरीज मिलने के बाद केंटमेंट एरिया की कोई भी दुकाने नहीं खुलेंगे। यह सिदे सिदे जिले अधिकारी महदे के आधेश का उलगवन है। आप देख सकते हैं कैसे दुकाने खुली है। कैमरा को देखते हुए इन्होंने अपनी दुकाने बंद की। जब उन्हें बताया गया कि आप केंटरमेंट एरिया के 50 मिटर के अंदर हैं। यहां से 50 मिटर की दूरी पर कुरोना संकुरमित जो मरीज मिला है। उसका गार है। यहां तमाम केंटरमेंट गाउं घोसित होने के बाद इस गाउं की सारी दुकाने खुली हुई है। दिन के 12 बज़े तक सारी दुकाने खुली हुई है। किसी तरह के भी किसी आदेश का अनुपालन नहीं किया जा रहा है। जो दिया चप्तल कफुष दुकान है। जो कंटरमेंट एरिया में गाउ है। उसके बाद दुकाने खुली जानी है। यह आपका देश नहीं है। यह आपका देश नहीं है। जो दुकाने खुली जानी है। अगर खबर अच्छी लगी हो तो खबर को लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाए। और सेर करना न भूलें। सतते हैं जरे प्याइब कर्णों सब्सक्राइब मत